खिसलूनिक्यों के नाम पॉलूस प्रेडित की पहली पत्री पांचुआ ध्याए। परहे भाईयों इसका प्रयोजन नहीं कि समयों और कालों के विशे में तुम्हारे पास कुछ लिखा जाए। क्योंकि तुम आप ठीक जानते हो कि जैसा रात को चोर आता है वैसा ही प्रभ है और कुछ भै नहीं तो उन पर एका एक विनाश आ पड़ेगा जिस प्रकार गर्भवती पर पीड़ा और वे किसी रीती से न बचेंगे। पर हे भाईयों तुम तो अंधकार में नहीं हो कि वह दिन तुम पर चोर की नाई आ पड़े क्योंकि तुम सब जोती की संतान और दिन की संतान हो हम ना रात के हैं ना अंधकार के हैं इसलिए हम औरों की नाई सोते नर हैं पर जागते और सावधान रहें क्योंकि जो सोते हैं वे रात ही को सोते हैं और जो मत्वाले होते हैं वे रात ही को मत्वाले होते हैं पर हम जो दिन के हैं विश्वास और प्रेम की जिलम पहिन कर और उद्धार की आशा का टोप पहिन कर साउधान रहें। क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं, परंतु इसलिए ठहराया कि हम अपने प्रभु ईश्री मसी के द्वरा उद्धार प्राप्त करें। वे हमारे लिए इस कारण मरा कि हम चाहे भाईयों हम तुम से बिंती करते हैं कि जो तुम में परिश्रम करते हैं और प्रभु में तुम्हारे अगवे हैं और तुम्हें शिक्षा देते हैं उन्हें मानो। और उनके काम के कारण प्रेम के साथ उनको बहुत ही आदर के योग्य समझो। आपस में मेल मिलाप से रहो और हे भाईयों हम तुम्हें समझाते हैं कि जो ठीक चाल नहीं चलते उनको समझाओ, कायरों को धालस दो, निर्बलों को संभालो, सबकी और सहनशीलता दिखाओ, साउधान, कोई किसी से बुराई के बदले बुराई न करे, पर सदा भलाई करने पर ततपर रहो, आपस में औ पर्मेश्वर की यही इच्छा है, आत्मा को न बुझाओ, भविशद्वानियों को तुछ न जानो, सब बातों को पर्खो, जो अच्छी है उसे पकड़े रहो, सब प्रकार की बुराई से बचे रहो, शान्ती का पर्मेश्वर आप ही तुमें पूरी रीती से पवित्र कर और तुम्हारी आत्मा और प्राण और देह, हमारे प्रभुई श्मसी की आने तक पूरे पूरे और निर्दोश सुरक्षित रहें, तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है, और वह ऐसा ही करेगा, हे भाईयों, हमारे लिए प्रार्थना करो, सब भाईयों को पवित्र चु पत्र देता हूँ, कि यह पत्री सब भाईयों को पढ़कर सुनाई जाए, हमारे प्रभुई श्मसी का अनुग्रह तुम पर होता रहे।